वेलकम गाईज, वेलकम बैक टू इन्फोकटा फैमिली, तो अभी मैं ऐसे ही बैठा था, चार्ट चेक कर रहा था, और चेक करते-करते मुझे यहां पर दिखाई दिया कि यार, विपरो ने जो 440 का लेवल में इतने दिनों से बता रहा था, कि 440 का आमें ब्रेकाउट मिलना चाहिए, तो वो फैनली यहां पर हमें ब्रेकाउट मिल चुका है, वन डे के चार्ट में, तो मैंने सुचा कि यहां इसके उपर वीडियो बना दू, क्योंकि कल सुबह मार्केट खुलने के बाद यह तगड़ा भागने वाला है, और उसका रीजन क्या है, वो हम इस वीडि चैनल है, आपका अपना, अगर आप इस चैनल के उपर नहीं है, तो प्रीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डेली में ऐसी वीडियो आपके लिए लेके आता हूँ, अपना डेली लाइव सिविंग भी होता है, दो पेर को देड़ बजे और शाम को होता है, वो क्लूड कर लेता हूँ, यह देखो यहाँ पे, आठ अगुस्ट दो आजार बाईस, ठीक है, चारसु चालिस के लेवल से नीचे आया, उसके बाद 15 सब्सक्राइबर 2023, चारसु चालिस के नीचे से लेवल से नीचे आया, और यहाँ एक डबल टॉप लगा था, वहाँ से अच्छा क हाई की अगर में बात करू, मार्केट ओर ओराल, टोटली हाइप है, आपको पता ही है, सारे के सारे स्टॉक जो है, वो बुम है, लेकिन विप्रो अभी भी नीचे, और कितना नीचे है, मतलब करन प्राइस के हिसाब से, अगर मैं इसको देखू, कि करन ली जहाँ पे है, 446 के आसपास वो अभी है तो 446 से हम देखेंगे और all time high तो 66% नीचे है अभी भी बतलब जितना all time high लगाया था उसने 2021 में 18 October 2021 तो यहाँ पर all time high से लगबख 66% यह अभी नीचे है तो वन दे के टाइम फ्रेम के हिसाब से जो ब्रेक आउट मिला है उसके हिसाब से हमें यहाँ पर इन्वेस्टमेंट का काफी अच्छा मोका मिल रहा है अगर आप मंतली एक्सपारी बायन होल करना चाहते हो तो भ अगर आप लेना चाहते हो इस मंद का एक्सपारी तो आप 450 का कॉल भी यहाँ पर खरीच सकते हो जिस प्राइस पर चल रहा है उस प्राइस पर और लगबग आपका जो भी इन्वेस्टमेंट होगा उसका 5-7 परसेंट का आपका डिस्क लेना है आपको बाकि टार्गेट त पता नहीं राइट यह हमें कब पता चलेगा अभी मंडे को जो मुमेंट हम आएगा उसके उपर डिपेंड है तो अगर आप इस मंद का एक्सपारी ले रहे हो 450 का जो स्राइक प्राइस है उसको भाई कर लो एंड होल कर लो 5-6 दिन देखो अगर प्रॉफिट में आ जाते ह तो नहीं आते हो तो next expiry में आपको shift होना है जो की रहेगा आपका January का expiry उसमें आपको shift होना है तो यहाँ पे जो लोग buy and hold करना चाहते है कैश में buy करना चाहते है उनके लिए target क्या-क्या रहेंगे चारसो असी का टार्गेट तो मैंने आपको बताई दिया है जो की expected है आने वाली 10 से 15 दिन में मिल जाया हमें इस मंधे इंट तक वो टार्गेट हमें मिलना चाहिए उसके बाद बीच में कहां पर अटका हुआ है तो 500 के आसपास एक अटका हुआ है तो वो एक हमें यहां पर टार्गेट मिल सकता है सेकेंड टार्गेट उसके बाद 530 का हमारा यहां पर रहेगा थर्ड टार्गेट और उसके बाद एक अभी 530 के बाद थोड़ा उपर जाना मुश्किल लग रहा है जैनुरी एंड या तो फेबरोरी के मिड तक आपको यहां पर मिलना चाहिए जिस प्रकार से अभी मार्केट मुवमेंटम दे रहा है उस प्रकार से तो यार यह जल्दी आएगा लेकिन मैं सेफर साइड आपको थोड़ा सा दूर का बता रहा हूँ जो यह बड़ा केंडल बना था इसका अगर हम 440, sorry 424 के इससाब से पकड़ेंगे तो कितने परसेंट का स्टॉप लॉस है 5% और नॉर्मली स्विंग ट्रेड में हमारा 5% का स्टॉप लॉस होता है 3-5% का आपको रिस्क लेना होता है जब भी आप स्विंग ट्रेड करते होतो और 7-8% का आपको टार्गेट लगाना होता है जब आप प्राइज एक्षन के इससाब से स्विंग ट्रेड बाई कर रहे होतो अगर आपके मैंड में कोई स्टॉप है वीडियो को लाइक तो आपने किया ही होगा फिर में अपने आपके कर्टे पर तब तक जाहिए